तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको जल्दी से बता देता हूं कि आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं सबसे इजी भाषा में सबसे इजी लेंगवेज में आपको बता देता हूं कि जो लैस्थिसले की definition dette rik화를 dc है फिर मैं एक्सका explanation आपके लिए बहुत ही आसान वे में करने जा रहा हूं ठीक है दोस्तों पहले language देखते हैं क्या दी हुई है बुक में तो दोस्तों देखिए elasticity क्या होती है elasticity is the property of by virtue of which a material deformed under the load is enabled to return to its original dimension when the load is removed तो दोस्तों देखिए ये क्या कहना चाहरा है elasticity की definition में ये कहता है कि elasticity जो होती है किसी भी material की एक property होती है इस property में क्या होता है जब हम किसी भी body में जब महारे पास कोई भी body है अगर हम उसमें load लगाते हैं तो क्या होता है वो deformed होना start हो जाती है इसका मतलब क्या होता है या तो उसकी length बढ़ जाएगी या उसकी length घट जाएगी दो मतलब होते हैं deformed के ठीक है दोस्तों ये depend करता है कि load कौन से लगा रहे हैं तो क्या होता है जब भी हम elasticity एक property होती है material की जब भी हम किसी भी body में load लगाते हैं तो क्या होता या तो उसकी length बढ़ जाती है या घट जाती है ठीक है दोस्तों load लगाने के बाद जैसे ही हम उस load को हटा देते हैं जैसे ही हम उस load को हटा देते हैं जो उस body की original क्या थी original dimension थी वह वापस regain हो जाती है इसी property को क्या कहते है इसको मैं आपको बताने जा रहा हूं कि डाइग्राम के थुम आपको बता देता हूं कि कैसे दिया जाता है माली जे यह जो आपके पास दी है figure 1 में यह आपको एक body दी हुई है original body ठीक दोस्तो original body दी हुई है अब इसमें क्या है कि इसमें compressive force लग रहा है compressive force मतलब खिचाओं वाला force लग रहा है दोनों ही तरफ से यह मैं आपको दिखाया है इसमें पी force दोनों तरफ लग रहा है यह original body है पी force लगने के बाद इस original body में क्या हुआ यह body turn हो गई इस वा इसकी length कितनी increase होगी इसकी length इतनी increase होगी उपर वाले की according उपर वाले की अपिक्षा में देन according to above body इसमें कितना change हो गया delta L मैंने इसमें change मान लिया अगर इसकी length L थी तो इसमें delta L का दोस्तों change हो गया ठीक है दोस्तों load अभी भी body under load में है उसके बाद क्या procedure होता है मैंने यह load हटा दिया उस body पर से तो क्या होगा after removal load यह body कैसी होगी यह अपने original shape में यह वाली body हमारी आ गई इसी property को हम क्या कहते है elasticity कहते हैं लेकिन सबसे important बात इसमें क्या है elasticity जो होती है हर एक body के लिए define होती है elasticity की value याद रखिए किसी भी property की किसी भी material की elasticity की value define होती है उस value के बाद अगर हम उस value से ज़्यादा किसी भी body के अंदर हम अगर force लगा देते हैं तो वह अपनी after removal load original dimension regain नहीं कर पाता ठीक दोस्तों इसको याद रहे कि elasticity की body क्या होती है आपको उम्मीद करता हूं दोस्तों यहाँ पर इतना समझे में आया होगा अब जो engineering में होता है उसके according to आप देख लिए इसकी क्या होती है एक graph के according देख लिए दिए मैंने क्या limit है elasticity की limit आपने माले जिए कि हमने force लगा दिया समें elasticity की limit तक उसके बाद दोस्तों देखें यहाँ पर क्या होता है elasticity उसके बाद यह क्या करेगी यह अपनी regen shape कर लेगी अगर मैं यह तक load लगाता हूं लेकिन अगर यह के बाद मैं लगाता हूं यह क्या हो जाती है plastic body तो द दोस्तों के साथ जरूर शेर कर दीजिए thank you for watching guys ऐसी definition और lectures के लिए आप मेरे साथ बने रहे हैं मैं lectures भी बना रहा हूं आप लोगों के लिए soil mechanics और revision की वीडियो भी स्टार्ट की है building materials की तो छोड़े छोड़े definition के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहे हैं और चैनल को सब्स शेर और सब्सक्राइब करते रिए thank you again दोस्तों stay home and stay safe